स्वराश्ट्रकच की पोस्ट की तरब आगे बढ़ रहे हैं साध्याट बजे लेगे अब्जर्वेशन की हिसाफ से साइक्न बढ़ एक घेरी सीवा स्वराश्ट्रकच की हिसाफ से 115 से 125 कंपती घंटा पूल स्पीट की साथ कराची और मांडवी की बीच में जखाओ की आसपास तरट को हीट कर रहा है इसका डिस्टन्स जखाओ से 30 किलमेटर था और अभी इसका डिस्टन्स लगवग 20 किलमेटर है और यह साइक्लोन तरट की तरफ लगवग 12 किलमेटर प्रतिवन का स्पीड में आगे बट रहें इसलिए 11 बजे तक इसका जो सेंटर है लेंड के उपर जाने का पुद्वान मांद है इसके बाद धीरे धीरे इसका वीक्निंग होगा जैसे आप नौर्ट इस टारिशन पर जाएगा और काल सुबह को यह होते हुए एक साइक्लोन स्ट्रॉम जिसका विंट्स्पीट 75-25 केमपेज हो सकता है इसके प्रभाब में विंट्स्पीट अभी 30 इलाका में बर्ट स्ट्रंग चल रहा है 115-125 केमपेज और यह विंट्स्पीट धीरे धीरे अभी कम होने लगेगा इसके हिसाब से जो स्ट्रंग सर्जेट टाइडल वेफ वह भी धिरे-धिरे कम होने लगेगा अगले 3-6 आवर्स में हेविरेंग बॉल जारी रहेगा हेवी थी हाज काहता ट्र्ग में जारी हो रहेगा होगा मगर हेविट्रेंग हाजक शुर्हास्थर नर्र सुख सकता हे इसके साथ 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 रजस्तान पे स्रुतरिक और स्रुतरिक को भी इसलेकर हेवी तो एक्स्रेम हेवी रेंफॉ पर नेकापुर्वान मान है। सब्सक्राइब निपर्जय इस मुविंग तोर्स श्राइब कर्च पूस्ट इस स्पीड आफ 12 किलमेटर्स पर आवर एक 8 20 p.m. इस बijnुटर आवर एक 58 20 kms. आवर नस हरुश तो फ्रस्ट्राइ्कुज और गिर्यटन प्रकिस्तन प्रच्ट बेन क्राची और मन्ही दिए जाखावपॉर्ट by 1130 the center of the cyclone will be over land but landfall process will continue till midnight and after that the intensity will decrease at present in the time of landfall which is going on the wind speed is about 115-125 kmph westing to 135 kmph by morning of 16th it will further weaken will become a cyclone storm which will speed up 75-85 kmph over the interior districts of saharashtra and by evening it will weaken into deep depression and wind speed will be 50-60 kmph over the interior districts of saharashtra our coastal districts including cuts wind speed will be 40-50 kmph westing 60 kmph by afternoon of 16th june so therefore the maximum impact of the strong wind will continue till morning of tomorrow but peak impact will be up to midnight the heavy rainfall will continue and it can lead to the inundation in the low-like areas the storm surge will continue it would be about two meters for next three hours and after that it will also reduce significantly as the cyclone will move inland thank you